देखते हैं अगला नंबर क्या है, पाइथागोरस प्रमेय। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, सभी ने पाइथागोरस प्रमेय पढ़ा होगा, ध्यान होगा, बट एक बार फिर से देख लेते हैं। ये राइट एंगल ट्रायंगल है, 90 डिग्री, 90 डिग्री के सामने ध्यान रखिएगा दोस्तों, 90 डिग्री के सामने, 90 डिग्री के सामने होगा हाइपोटेनस, ठीक, ये हो जाएगा परपेंडिकुलर, ये हो जाएगा बेस। तो पाइथागोरस कहलाता है h हाइपोटेनस स्क्वायर, h का स्क्वायर इक्वल टू p का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर, या फिर इसको लिख सकते हैं रूट ओवर p का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर। तो जहां जैसा इस्तेमाल होगा दोस्तों वो हम करेंगे, ठीक। इसके बाद अगला पॉइंट है यहां पर कि जैसे मैंने आपको बताया था कि एक टाइप का क्वेश्चन है पॉइंट से पॉइंट मिलाने वाले क्वेश्चंस, पॉइंट से पॉइंट को मिलाने वाले क्वेश्चंस। तो जब हम पॉइंट से पॉइंट मिलाने वाले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इनकी जरूरत पड़ेगी। तो आइए जरा एक नजर में इनको भी देख लेते हैं, क्या समझते हैं इनका बेसिक। जैसे लिखा है A is east of B, A जो है बी के ईस्ट में है, बी के पूरब में। तो ध्यान रखिएगा, आप किसी भी पॉइंट को सेलेक्ट करते हैं तो डायरेक्शन कभी नहीं बदलेगा। ईस्ट इधर ही होगा, वेस्ट इधर ही होगा, नॉर्थ इधर ही होगा, साउथ इधर ही होगा, ये कभी बदलेगा नहीं, ये हर जगह सेम चलेगा। तो जैसे देखिए दोस्तों, अगर मैं कहूं ये बी है तो बी का ईस्ट जाहिर सी बात है इधर होगा, तो ईस्ट में ये देखिए ए मिल गया। अगर कहे कि ए जो है बी के वेस्ट में है तो देखिए बी के वेस्ट इधर चलेगा, वेस्ट इधर ही चलेगा। A is north of B, तो अगर बी यहां है तो देखिए नॉर्थ इधर ही होगा। फिर कहता है ए इज साउथ, तो ये देखिए बी के साउथ में ए हो गया। तो दिशाएं कभी नहीं बदलेगी, हर पॉइंट पर east west north south same रहेगा। तो ये ध्यान रखिएगा, हर पॉइंट पर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ रहेगा। अब देखिए यहां पर कहता है कि A is north east of B, तो अगर ये बी है तो बी का ये ईस्ट, ये नॉर्थ, और इनके मिड में आ जाएगा नॉर्थ ईस्ट। कहता है A is north west of B, तो बी का नॉर्थ वेस्ट कहां होगा, तो ये देखिए दिखाने की कोशिश कर रहा है बी का नॉर्थ वेस्ट इधर। कहता है A is south west of B, तो बी का साउथ वेस्ट इधर होगा। सब डायरेक्शन की बात हो रहा है। साउथ ईस्ट, तो बी के साउथ ईस्ट इधर। ये बेसिक बेसिक सी चीजें हैं दोस्तों, लेकिन जब हम क्वेश्चन में सॉल्व करें तो इसलिए पहले ही ये बेसिक क्लियर हो जाए, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जो बच्चे पहली बार पढ़ रहे हैं तो उनके लिए तो ये तो नीड रहेगी ही रहेगी। तो ध्यान रखिएगा, एक दिशा और दूरी के क्वेश्चन बनाने के लिए जितने भी बेसिक से बेसिक पॉइंट हो सकते हैं बिल्कुल मैं वन टाइम बताऊंगा ही, और भी जो चीजें हैं उसको दो से तीन बार भी मैं रिपीट कर रहा हूं, तो इसलिए हर बेसिक से बेसिक पॉइंट मैं बताते जा रहा हूं। चलिए अब शुरू करते हैं दिशाओं के आधार पर टाइप नंबर फर्स्ट का क्वेश्चन सॉल्व करना, ठीक है। तो यहां तक मैंने आपको बताया दिशा और दूरी के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो कुछ बेसिक पता होना चाहिए। तो जितना अभी तक मैंने एक्सप्लेन किया ये क्या हो गया, एक बेसिक हो गया। ये क्या हो गया, एक बेसिक। अब मैंने यहां पर लिखा है कि दिशाओं के आधार पर, दिशा के आधार पर नॉर्मली जितना भी दिशा दिया गया होगा उसी के आधार पर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आइए जरा देखते हैं। ये मैंने एक क्वेश्चन लिया, ठीक है, क्वेश्चन को रीड करेंगे। A person travel 7 metre toward east then turn 90 degree clockwise. तो देखिए दोस्तों यहां पर इस्तेमाल हो गया जो मैंने आपसे कहा 90 डिग्री क्लॉकवाइज। तो इसलिए मैंने कहा ये बेसिक पहले सीख लीजिए ताकि क्वेश्चन में जब इनका इस्तेमाल हो तो सारी चीजें हमें पता हो। तो हिंदी इंग्लिश में, ठीक है, पढ़ लीजिएगा इसको एक बार और मैं भी रीड कर देता हूं। A person travel 7 metre toward east, एक पर्सन है कोई ईस्ट डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा, फिर इसके बाद 90 डिग्री क्लॉकवाइज टर्न करेगा और 20 मीटर चलेगा, फिर लेफ्ट टर्न होकर 5, फिर लेफ्ट टर्न होकर 11, फिर लास्ट में लेफ्ट टर्न होगा और 12 मीटर चलेगा एंड स्टॉप। स्टार्टिंग पॉइंट से डिस्टेंस एंड डायरेक्शन। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, थ्योरी पढ़कर जो बच्चा परफेक्ट डायग्राम बना लिया समझ लीजिए डायरेक्शन डिस्टेंस उसका कंप्लीट, ठीक। तो ये एकदम बेसिक से क्वेश्चन है, तो बस आप क्वेश्चन की लाइन रीड करिए और जैसे जैसे मैं डायग्राम बना रहा हूं समझते चलिएगा। कभी भी जब आपको ट्रेवल करना है, कभी भी जब आपको ट्रेवल करना है तो कुछ इस तरीके से पॉइंट बना लिया कीजिए। ये हो जाएगा हमारा स्टार्टिंग पॉइंट, ये हो जाएगा स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट, आरंभिक बिंदु, इसको बोलेंगे दोस्तों आरंभिक बिंदु, ऐसे, ठीक। अब इसके बाद आप ट्रेवल कीजिए, ठीक है। पहला क्वेश्चन है पूरी बारीकियों से। ऐसे समझ लीजिए कि आप एक चौराहे पर हैं, आपसे बोला जाए ईस्ट डायरेक्शन में जाइए तो इस रास्ते पर जाएंगे, हमसे बोला जाए वेस्ट पे चलिए तो ये वेस्ट इधर वाला, ये ईस्ट, हमसे कहा जाएगा नॉर्थ पे जाइए तो इधर जाएंगे, हमसे बोला जाएगा साउथ पे जाइए तो इधर जाएंगे, ठीक। ये चीज हमारे दिमाग में होना चाहिए। अब ईस्ट डायरेक्शन में चलना है तो ये हम ईस्ट डायरेक्शन में चल पड़े और इस लाइन पर लिखते जाइएगा जितना भी हम चल रहे हैं। तो देखिए ईस्ट में चले गए 7। अब कहता है 90 डिग्री क्लॉकवाइज, तो दोस्तों अभी मैंने क्या बताया, 90 डिग्री क्लॉकवाइज अगर लिखा है तो उसको हम पढ़ेंगे राइट टर्न हो जाइए, राइट टर्न हो जाइए। तो अगर रोटेशन लेना है तो देखिए हमारा फेस ईस्ट में है, 90 डिग्री रोटेट होंगे तो साउथ में ही आएंगे, और अगर हमें राइट टर्न होना है तो इधर आ जाएंगे राइट, और कितना बोला गया है, जितना भी बोला गया है ऐसे आप लिख दीजिए। लाइन पर जरूर लिखते चलिएगा जितने मीटर हम चल रहे हैं, क्योंकि गलतियां यही होती हैं। यहां तक तो बच्चा बना लेगा। इसके बाद देखिए अब 3 टाइम्स लेफ्ट, तो पहला लेफ्ट टर्न होना है 5, तो यहां तक बच्चा बना लेगा, लेफ्ट टर्न हो गया और फाइव। अब यहीं से गलतियां शुरू हो जाएंगी। कहता है फिर से लेफ्ट टर्न हो जाइए और चलिए इलेवन। तो बच्चे क्या करेंगे कि अगर जिसने ये बीस नहीं बनाया, अब वो ग्यारह मीटर चलेगा, कोई यहां चला देगा, कोई और ऊपर, कोई बराबर, और यहीं से गलत हो जाना शुरू हो जाएगा डायग्राम। जाहिर सी बात है जब ये ट्वेंटी मीटर की लाइन है तो कॉमन सेंस इतना होना चाहिए कि इलेवन मीटर की लाइन थोड़ी स्मॉल रखेंगे, तो इलेवन मीटर की लाइन थोड़ी स्मॉल रखेंगे इतना। अब फिर से लेफ्ट टर्न होना है, फिर से लेफ्ट टर्न होना है ट्वेल्व। अब कुछ बच्चे लेफ्ट, देखिए फेस हो गया नॉर्थ में, तो नॉर्थ में फेस है तो लेफ्ट इधर, तो लेफ्ट में टर्न होना है कि कहां पे जाके हम बारह को रोक दें, ये भी समझना है। बहुत से बच्चे आएंगे यहीं पे बारह को रोक देंगे, वो गलत। अगर ये पांच मीटर का डिस्टेंस है दोस्तों, तो यहां से जब मैं यहां आऊंगा तो पांच मीटर, ठीक। अब कितना चलना और बाकी है, बारह में हमने पांच चल लिया, सात और चलना बाकी है, और सात ये देखिए इतना ही है, तो जब मैं सात चलूंगा तो यहीं पहुंचूंगा और ये पूरा हो जाएगा ट्वेल्व मीटर। तो देखिए परफेक्ट डायग्राम बन गया। तो ये एक बेसिक सा क्वेश्चन है, बेसिक से क्वेश्चन में परफेक्ट डायग्राम में ही आंसर है। तो ये देखिए हमने थ्योरी पढ़कर एक परफेक्ट डायग्राम बना दिया। अब दो तरीके के क्वेश्चन, तो लास्ट में हमेशा पढ़ लेना है स्टार्टिंग पॉइंट से, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट से आपको डिस्टेंस एंड डायरेक्शन बताना है। स्टार्टिंग पॉइंट से, तो ध्यान रखिएगा स्टार्टिंग पॉइंट से डिस्टेंस और डायरेक्शन। तो इसमें कुछ भी नहीं है दोस्तों, ये रहा स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट के एकदम साउथ में ही है हम, और यहां से लेके ये डिस्टेंस हमें देखना है ये कितना होगा। तो आइए यहां से पता चलेगा, जितना होगा ये डिस्टेंस उसी के इक्विवेलेंट होगा ये डिस्टेंस। तो पता कीजिए दोस्तों, तो ये हो जाएगा इलेवन, तो इलेवन यहां से यहां तक इलेवन हो जाएगा। तो बीस मीटर की लाइन में अगर ये इलेवन हो गया तो ये बचेगा कितना, नाइन, और अगर ये नाइन तो ये नाइन। तो पूरा आंसर है वह व्यक्ति साउथ में नाइन मीटर की दूरी पर है, नाइन मीटर की दूरी पर है। तो ये है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, बेसिक क्वेश्चन कि दिशाओं के आधार पर परफेक्ट डायग्राम बनाइए और आंसर मैच कीजिए। और यही है कि ईस्ट है तो ईस्ट के बाद हमें राइट साइड कहाँ जाना है, फिर इसका फेस साउथ में है तो साउथ में है तो लेफ्ट कहाँ जाना है, तो लेफ्ट का पता होना चाहिए। फिर इसका फेस वेस्ट में है, लेफ्ट इधर होगा, फिर इसका फेस नॉर्थ में है, लेफ्ट इधर होगा। तो एवरी डायरेक्शन, हर दिशा के अकॉर्डिंग हमें लेफ्ट और राइट ये दोनों चीजें क्लियर होना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है, एक स्कूल ड्राइवर है, a school driver drives the school bus 2 kilometre north. तो देखिए पहला पॉइंट हमेशा मैं आपको बोल रहा हूं कि पहला लाइन हमेशा किसी न किसी दिशा में कुछ डिस्टेंस भेजेगा। तो आइए पढ़ते चलते हैं और डायग्राम भी बनाते चलते हैं, ठीक है। तो हमेशा मैंने कहा कि एक ऐसे पॉइंट लगा लीजिएगा, ये आपका रहेगा स्टार्टिंग पॉइंट। तो शुरू में लिखना, फिर उसके बाद ये लिखना बंद हो जाएगा, स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है। एग्जाम में नहीं लिखना है, ये तो समझने के लिए इंडिकेट कर रहे हैं। धीरे धीरे बस आप पॉइंट लगाइए, चलना शुरू कर दीजिए, स्टार्टिंग पॉइंट। तो आइए क्या कहता है, नॉर्थ डायरेक्शन सबको पता है, नॉर्थ डायरेक्शन ये हो जाएगा, कितने, 2 किलोमीटर्स, ये 2 kilometres. Then turn the bus left and 5 kilometre. अब इसका फेस नॉर्थ में है तो नॉर्थ में लेफ्ट इधर, तो लेफ्ट टर्न हो जाना है और 5 किलोमीटर ट्रेवल करना है। अब इसका फेस आ गया वेस्ट डायरेक्शन, और वेस्ट के अकॉर्डिंग लेफ्ट राइट क्लियर रखिएगा। अब इसके बाद इस बस ड्राइवर को फिर से 2 times left, 1 times 8 kilometre then 5 kilometre. तो ध्यान रखिएगा जब फेस वेस्ट में होता है तो लेफ्ट यहां, तो एक बार लेफ्ट मुड़ना है 8, फिर से लेफ्ट मुड़ना है, तो इसका फेस साउथ में है, साउथ के अकॉर्डिंग लेफ्ट में 5, देखिए ये 5 है और फिर से मैं 5 मीटर जा रहा हूं, तो प्रॉपर मैं इसके स्ट्रेट लाइन पर ही रहूंगा। तो ट्वाइस हिंदी में पढ़ते रहिए कि बस को बाईं ओर दो बार क्रमशः 8 किलोमीटर और 5 किलोमीटर मुड़ा, यहां तक हम चले आए। लास्ट में अंत में वह फिर एक बार बाएं मुड़ेगा, वन टाइम फिर से लेफ्ट टर्न होना है। तो इसका फेस कहां है दोस्तों, ईस्ट की तरफ, लेफ्ट स्टार्टिंग पॉइंट की ओर ही रहेगा, ये लेफ्ट हो जाएगा। और कितने मीटर, कितने मीटर, 1 किलोमीटर, तो 1 किलोमीटर। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा ये 2 मीटर गया, 8 नीचे आया, और यहां से ये 1 किलोमीटर, और यहां पे ये बस रुक गई, बस रुक गई। क्वेश्चन क्या पूछा गया है, आरंभिक बिंदु पर पहुंचने के लिए किस दिशा में बस चलानी होगी, ठीक है। Direction he need to drive the bus reach starting point. यहां पर ये स्टॉप है, अब कहता है स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुंचने के लिए किस दिशा में बस चलानी है और कितनी दूरी चलनी है, तो बड़ा आसान। तो इसलिए मैंने कहा बेसिक क्वेश्चन, परफेक्ट डायग्राम में ही आंसर है। अब जो बच्चा ये परफेक्ट डायग्राम बना लेगा आंसर, और ये डायग्राम बनाने के लिए उसे दिशाओं का ज्ञान हो और हर दिशा के according left right left right. तो चलिए भाई जरा बताइए, ये पूरा 8 है, ये 2 है, ये 1 है, तो जाहिर सी बात है ये जो डिस्टेंस होगा ये सब मिलकर कितने हो जाए 8, इसके इक्विवेलेंट। तो जाहिर सी बात ये कितने किलोमीटर, 5। और कौन सी दिशा में बस चलानी होगी दोस्तों, तो नॉर्थ।
तो प्रॉपर आंसर आ जाएगा कि उस ड्राइवर को नॉर्थ डायरेक्शन में 5 किलोमीटर बस चलाना है तो वो स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुंच जाएगा। तो ये हुआ एक बेसिक सा और क्वेश्चन। बेसिक सा क्वेश्चन मींस दिशाओं के आधार पर, कि दिशाओं के आधार पर बेहतरीन डायग्राम बनाइए, डायग्राम में ही आंसर छिपे हैं। ये देखिए आंसर छिपे हुए हैं। देन इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यहां पर देखिए पूरी एक थ्योरी है। Last month a survey was conduct in a particular constituency. देखिए यहां पे ये जो थ्योरी दी गई है तो ये बस ऐसे ही इसको पढ़ लीजिए। पिछले महीने एक विशेष निर्वाचन क्षेत्र किया गया था, ठीक है। राकेश जो उस निर्वाचन क्षेत्र का मतदाता था, राकेश जो ठीक है, यहां से इंपॉर्टेंट लाइन शुरू हुआ, ठीक है। Walk 40 metres from his house toward east direction, ठीक है, अपने घर से 40 मीटर ईस्ट डायरेक्शन में ट्रेवल करता है। देन टर्न राइट, फिर राइट टर्न होकर 20 मीटर ट्रेवल करेगा, फिर राइट टर्न होगा 30 मीटर ट्रेवल करेगा, एंड लास्ट राइट टर्न होता है और मतदाता केंद्र, ठीक है, जो भी पोलिंग स्टेशन है वहां पहुंचता है जो पिछले बिंदु से 10 मीटर की डिस्टेंस पर है। तो इस प्रकार पूरी की पूरी थ्योरी दी गई है। ये स्टार्टिंग की लाइन बस, ठीक है, हमें बताने के लिए है, बाकी यहां से अगर कोई रोल नहीं है। इंपॉर्टेंट लाइन शुरू होता है यहां से, कोई राकेश है वो अपने घर से ट्रेवल करना शुरू करेगा। तो आइए दोस्तों, यहां पर अगर मैं डायग्राम बनाऊं, चलिए यहां से बनाना शुरू करता हूं। ये ले लीजिए होम, राकेश नाम का है कोई, वह है उसका घर या स्टार्टिंग पॉइंट, यहां से चलना शुरू करेगा। ईस्ट डायरेक्शन में 40, तो ईस्ट डायरेक्शन यहां होता है और ये 40 मीटर ट्रेवल कर गया, इसमें लिख दीजिए 40 metre. Then turn right and 20 metre, तो देन टर्न राइट, तो ध्यान रखिएगा ईस्ट के अकॉर्डिंग राइट इधर ही होगा। अब इसका फेस साउथ में है और साउथ के अकॉर्डिंग राइट इधर की ओर हो और लेफ्ट इधर, तो इन्हें मुड़ना है right and 30 metre, right 30 metre. तो ये 40 हो गया, 30 थोड़ा ऐसे बनाएंगे स्मॉल, लेंथ ऑफ मेजरमेंट बस ध्यान रखिएगा। अब इसके बाद पोलिंग स्टेशन पहुंचने के लिए इसको राइट टर्न होना हो और 10 मीटर चलना है, ध्यान रखिए यहां से राइट टर्न होना है, ठीक है। Finally he take right turn and reach the polling station which is 10 metre away from the previous point, ठीक है, पिछले पॉइंट से 10 मीटर की दूरी पर है पोलिंग स्टेशन राइट टर्न पे। तो देखिए ये राइट टर्न होकर 10 मीटर जैसे ही चलेगा तो ये मिल गया पोलिंग स्टेशन, मतदाता केंद्र, ये हो जाएगा पोलिंग स्टेशन।
ऐसा। तो पूरी थ्योरी पढ़ लीजिए, पूरी थ्योरी पढ़ने के बाद बेसिक सा पिक्चर ये बनेगा। स्टार्टिंग में लाइन जो भी थी वो सब ठीक है। राकेश है कोई नाम का, वो अपने घर से ट्रेवल करेगा ईस्ट डायरेक्शन में 40, then turn right and travel 20 metre, again turn right and 30 metre, and इस 30 मीटर से 10 मीटर चलना है राइट में, और जैसे ही 10 मीटर कंप्लीट पोलिंग स्टेशन आ जाएगा। तो ये देखिए राइट में 10 मीटर चला, पोलिंग स्टेशन आ गया। पूरे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यही डायग्राम बनेगा। अब आइए यहां पर क्वेश्चंस लिखा गया है, स्टार्टिंग पॉइंट कहता है स्टार्टिंग पॉइंट के अकॉर्डिंग पोलिंग स्टेशन किस डायरेक्शन में है। ठीक है, इसके इंग्लिश में रिपीट कर देता हूं। स्टार्टिंग पॉइंट से कहता है देखिए कि पोलिंग स्टेशन किस डायरेक्शन में है, तो स्टार्टिंग पॉइंट पोलिंग स्टेशन, तो बस डायरेक्शन हमें बता देना है पहले क्वेश्चन में। ओके, तो देखिए जरा, ये है स्टार्टिंग पॉइंट और स्टार्टिंग पॉइंट के अकॉर्डिंग ये ईस्ट और ये हो जाएगा साउथ। तो जरा देखिए कौन सी दिशा में दिख रहा है, साउथ ईस्ट। तो फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब आ गया south east. Second question, Rakesh द्वारा मतदाता केंद्र पहुंचने के लिए कुल कितनी टोटल डिस्टेंस। दूसरा क्वेश्चन मैं रिपीट कर देता हूं दोस्तों इंग्लिश वालों के लिए कि राकेश जो है पोलिंग स्टेशन पहुंचने के लिए टोटल डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया। टोटल डिस्टेंस ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब कभी भी टोटल डिस्टेंस पूछे तो जितना ट्रेवल किया सब ऐड करके रख दीजिए, 40 प्लस 20 प्लस 30 प्लस 10 सब ऐड कर दीजिए। टोटल डिस्टेंस 40 प्लस 20 प्लस 30 प्लस 10, 4 5 6 7 8 9 10, 100, 100 मीटर हो जाएंगे। तो दूसरे का आंसर हो जाएगा 100 मीटर। कभी भी टोटल डिस्टेंस अगर बोले तो जितना भी ट्रेवल किया सब ऐड कर दीजिए, और जब कभी भी टोटल डिस्टेंस ना बोले तो हमें मिनिमम डिस्टेंस ही सॉल्व करना है, जिसे बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। लास्ट, उसके सबसे पहले टर्न होने वाले पॉइंट से, ओके, जहां भी जाइए देखिए जरा बताइए, first right turn, first right turn, first right turn से पोलिंग स्टेशन किस दिशा पे है? फर्स्ट राइट टर्न से पोलिंग स्टेशन, तो जरा देखिए ये है फर्स्ट राइट टर्न, और फर्स्ट राइट टर्न से ये साउथ और ये वेस्ट, और पोलिंग स्टेशन आ जाएगा साउथ वेस्ट। तो लास्ट क्वेश्चन जो है यहां पर आ जाएगा साउथ वेस्ट। तो इस तरीके से ये भी एक बेसिक सा क्वेश्चन है। बेसिक सा क्वेश्चन मींस कि थ्योरी पढ़कर हमें परफेक्ट डायग्राम बनाना है। थ्योरी पढ़कर परफेक्ट डायग्राम बन गया तो ऐसे बेसिक बेसिक क्वेश्चन सारे हो जाएंगे।
ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं इसी तरीके से अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन अब जो हमारा होगा टाइप टू का। तो टाइप टू में यहां लिखा गया है मैच पॉइंट टू पॉइंट। तो जैसे मैंने एक्सप्लेन किया था, पॉइंट ए पॉइंट बी के ईस्ट में है, पॉइंट ए पॉइंट बी के नॉर्थ में है, पॉइंट ए पॉइंट बी के ईस्ट में, नॉर्थ में, साउथ में या सब डायरेक्शन में। तो पॉइंट से पॉइंट को मैच करने वाले क्वेश्चंस अब हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो बिल्कुल बने रहिएगा और देखते चलिए, क्वेश्चन को पढ़ते चलिए। यहां पर देखिए, पॉइंट से पॉइंट को मैच करने वाले क्वेश्चंस अब हम सॉल्व करेंगे। पहला लाइन यहां देखिए, Z is 25 meter to the east of X, which is, ध्यान रखिएगा दोस्तों, कभी भी अगर ये वर्ड्स आ जाते हैं कि हु आ जाए, विच आ जाए, तो वो सेकंड पर्सन को ही इंडिकेट करता है। और देखिए जैसे हिंदी की बात करें तो हिंदी में वर्ड्स आ जाएगा जो। ये लैंग्वेज भी मैं बता दूं दोस्तों, कई बार इनका इस्तेमाल होगा। जब कभी भी first person and second person इनका जिक्र हो, first person and second person इनका जिक्र हो, हिंदी हो या लैंग्वेज में हिंदी हो या इंग्लिश हो, कुछ भी हो, क्योंकि आगे हम बढ़ेंगे हर जगह इनका इस्तेमाल होगा। ब्लड रिलेशन पढ़ेंगे, ठीक है, डायरेक्शन पढ़ रहे हैं, सिटिंग अरेंजमेंट पढ़ेंगे, रैंकिंग पढ़ेंगे, जहां जहां भी थ्योरी होगा ये बार बार मिलते रहेंगे। तो इनको एक कॉपी पर अच्छे से नोट कर लेना, ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। फर्स्ट पर्सन सेकेंड पर्सन कौन, जब चाहे हिंदी हो या इंग्लिश, जो पहले मिलेगा फर्स्ट, जो उसके बाद आएगा सेकेंड। फर्स्ट ये हो जाएगा, सेकेंड पर्सन ये हो जाएगा। अब जैसे ही ये बात खत्म हो जाए और लिखा मिले ये शब्द जो, हु, विच, इस तरीके से लैंग्वेज का इस्तेमाल होगा, या लिख दिया जाएगा और, एंड, ईच, ऐसे लैंग्वेज का इस्तेमाल होगा। तो इसका मतलब अच्छे से समझे रहिएगा कि अगर ये लैंग्वेज है तो ये इंडिकेट करेगा सेकंड कैंडिडेट को, और अगर ये लैंग्वेज है तो ये इंडिकेट करेगा फर्स्ट पर्सन को। इसको अच्छे से ध्यान से समझे रहिएगा। तो आइए अब इसी लैंग्वेज पर पढ़ते हैं। जेड एक्स के ईस्ट में 25 मीटर की दूरी पर, जो वाई के दक्षिण में है, तो जो का मतलब एक्स, ठीक है, metre to the south of Y. Q is 12 metre to the south of Z and, ये देखिए एंड भी आ गया, ये देखिए और भी आ गया, तो और का मतलब यहां पर Q का इंडिकेशन है, जो का मतलब X का इंडिकेशन है। क्लियर? तो देखिए लैंग्वेज के ही इस्तेमाल किया गया है, पॉइंट से पॉइंट मिलाना है और लैंग्वेज को ध्यान से समझना है। तो बिल्कुल ध्यान से समझिए, मैं डायग्राम बना रहा हूं। कहता है कि X नहीं, पहला लाइन है Z X के ईस्ट में दिखना चाहिए। तो ये देखिए ये x तो इसका ईस्ट इधर, ईस्ट में दिखना चाहिए z, डिस्टेंस 25। तो z x के ईस्ट में 25 मीटर पर है, विच या जो, तो जो का मतलब x के बारे में ही बात चल रही है। तो x जो है y के साउथ में दिखना चाहिए, तो अब y को ऐसी जगह लगाएंगे कि y के साउथ में x दिखे। तो y को अगर मैं यहां इंडिकेट कर दूं तो ये देखिए y के साउथ डायरेक्शन में दिखेगा 10 मीटर। Y को यहां रखूंगा तो y के नॉर्थ में दिखेगा, y को यहां रखूंगा तो y के ईस्ट में दिखेगा। तो y को ऐसी जगह रखना है कि y के साउथ में दिखे। तो ये पहला line complete. Next line, Q Z के साउथ में दिखना चाहिए, ठीक है। कहता है Q is 12 metre to the south of Z, तो Z तो हमें दे दिया गया, तो Z का साउथ होगा ये, तो Z के साउथ में चले जाइए, जितना भी मीटर बोला गया है 12 मीटर, तो 12 मीटर जैसे ही आप जाएंगे तो आपको मिल जाएगा Q। इसके बाद वर्ड्स यूज हुआ है और, इंग्लिश में देखिए एंड, तो एंड का मतलब फर्स्ट पर्सन Q के बारे में ही बात चल रही है। Q जो है P के ईस्ट में दिखना चाहिए। अब ये जो Q है ये P के ईस्ट में दिखना चाहिए। P को ऐसी जगह लगाओ कि P के ईस्ट में दिखे, तो P को यहां रखूंगा तो नॉर्थ में दिखेगा, यहां रखूंगा तो वेस्ट में दिखेगा, इधर कहीं रखूंगा तो दिखेगा ईस्ट में। कितने मीटर? 25। तो दोस्तों ये भी 25 और ये भी 25, तो मतलब ये यहीं पर कहीं होगा ऐसे। बोलिए क्लियर होना चाहिए ये। तो पॉइंट से पॉइंट को कनेक्ट करके, पॉइंट से पॉइंट को कनेक्ट करके हमने यहां पर पता लगा लिया, एक डायग्राम, परफेक्ट डायग्राम का पता लगा लिया कैसे होंगे ये पॉइंट। अब इन पॉइंटों में y, x और p स्ट्रेट लाइन में है, ठीक। आइए जरा क्वेश्चन देखते हैं क्या क्या पूछ रहा है। Find distance between y and p। देखिए पहला क्वेश्चन यही पूछ लिया, y and p। कहता है कि y से p तक का डिस्टेंस, तो दोस्तों यहां से लेके ये डिस्टेंस हमें पता करना है, तो ये 10 ऑलरेडी है, ये इक्विवेलेंट हो जाएगा यहां पर 12, तो 12 प्लस 10 कितने हो जाएंगे 22 मीटर। तो पहले क्वेश्चन का आंसर मिल चुका है 22। फिर कहता है Q in which direction with respect Y, Q in which direction, Q के आधार पर Y किस दिशा पर है, Q in which direction, कहता है Q in which direction with respect to Y, कहता है Y के अकॉर्डिंग, ठीक है, Y के अकॉर्डिंग Q किस दिशा पर है, ठीक है। हिंदी में थोड़ा सा ये उल्टा लिख दिया गया है, Q यहां होना चाहिए Y के आधार पर Q किस दिशा पे है। कोई नहीं, कॉन्सेप्ट रखिए आप, चाहे Q के आधार पर Y पूछे, Y के आधार पर Q पूछे, हम सारा आंसर दे सकते हैं। तो आइए पहले इंग्लिश के according, Q in which direction with respect to Y, Y के अकॉर्डिंग Q किस दिशा पर है। तो देखिए दोस्तों Y यहां है, तो Y के अकॉर्डिंग Q किस दिशा पे है, तो एक सब डायरेक्शन पर आ रहा है। तो Y के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा ईस्ट, ये हो जाएगा साउथ। तो कौन सी दिशा पे दिख रहा है, साउथ ईस्ट, तो इसका आंसर हो जाएगा साउथ ईस्ट। कोई नहीं, अगर हिंदी के अकॉर्डिंग चले, ठीक है, बाकी ये लिख दिया गया है Y यहां होना चाहिए, Q यहां होना चाहिए, बट अगर लिख दिया कि चलो भाई ये इसका भी सॉल्व करो, कहे Q के अकॉर्डिंग Y किस दिशा में है, तो Q के अकॉर्डिंग Y अगर पूछा जाएगा तो Q के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा नॉर्थ, ये हो जाएगा वेस्ट, तो नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। तो लैंग्वेज ध्यान रखिए, ये अपोजिट, बट कोई नहीं, इंग्लिश के अकॉर्डिंग भी आंसर दे दिया, हिंदी के अकॉर्डिंग भी आंसर दे दिया। तो ध्यान रखिएगा जैसा भी हो, एग्जाम में ऐसे नहीं होंगे, दोनों के दोनों मैच होंगे, ठीक है। तो चलिए ध्यान रखिए, ये हमने पॉइंट से पॉइंट को मिलाकर, पॉइंट से पॉइंट को मिलाकर एक डायग्राम बनाया, और डायग्राम के अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चन पूछा जाए, और भी क्वेश्चन इसमें पूछ लिया जाए कि जेड के अकॉर्डिंग बताइए पी किस दिशा पर है, तो फिर जेड से हम देखते, तो जेड के अकॉर्डिंग ये आ जाता साउथ वेस्ट, भाई जेड के अकॉर्डिंग ये हो जाता साउथ, ये हो जाता वेस्ट, तो हम बोलते साउथ वेस्ट। हमसे बोलता एक्स के अकॉर्डिंग बताइए क्यू किस डायरेक्शन में है, तो एक्स से हम देख लेते ये हो जाता साउथ, ये हो जाता ईस्ट, तो हम बोलते साउथ ईस्ट। तो किसी भी पॉइंट से हम किसी की भी दिशा बता सकते हैं, डजेंट मैटर, बस क्वेश्चन पढ़िए कि क्वेश्चन में क्या बोला गया है। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन पॉइंट से पॉइंट मिलाने का है ये, एफ के अकॉर्डिंग डी का डायरेक्शन कौन से तीन पॉइंट स्ट्रेट लाइन में है, ठीक है। तो क्वेश्चन में पढ़ देता हूं, पॉइंट से पॉइंट मिलाना है। जी से ए तक का डिस्टेंस कोई तीन पॉइंट स्ट्रेट लाइन पर होगा। एफ के अकॉर्डिंग डी किस दिशा पर है, एफ के अकॉर्डिंग डी का डायरेक्शन, हमें पॉइंट एफ से देखना है डी किस दिशा पे है। आइए, तो सारे क्वेश्चनों के आंसर मिलेंगे, लेकिन पहले हमें क्या करना है, एक परफेक्ट डायग्राम बनाना है। तो दोस्तों लाइनों को कनेक्ट करते चलिए। पॉइंट ए पॉइंट बी के नॉर्थ में है, तो ये देखिए पॉइंट बी अगर हम यहां सेलेक्ट कर लें तो पॉइंट बी का नॉर्थ हो जाएगा ये, और नॉर्थ में 11 मीटर हम चले जाएं तो हमें मिल जाए पॉइंट ए। तो पहला लाइन कंप्लीट, पहला लाइन हमने कंप्लीट कर दिया। अब कहता है कि पॉइंट बी के ईस्ट में चले जाइए 11 मीटर, तो एक पॉइंट मिल जाएगा सी। तो पॉइंट बी का ईस्ट इधर होगा, और इधर हम चले जाएंगे अगेन 11 मीटर, तो मिल जाएगा हमें पॉइंट सी। अब कहता है पॉइंट सी से नॉर्थ में ट्रेवल करिए 5 मीटर, तो पॉइंट सी के नॉर्थ में ट्रेवल करेंगे 5 मीटर, तो हमें मिल जाएगा पॉइंट डी। फिर पॉइंट डी के वेस्ट में ट्रेवल कर जाइए 7, तो वेस्ट इधर ही होगा। बस ईस्ट वेस्ट सब हमें अच्छे से पता हो तो एक परफेक्ट डायग्राम बनकर आएगा। तो देखिए ऐसे ही फ्री हैंड आप डायग्राम बनाने लग जाएंगे और फ्री हैंड डायग्राम बनने लगेगा तो डायरेक्शन बहुत ही आसान हो जाएगा। और फ्री हैंड डायग्राम बनाने के लिए स्टार्टिंग में जो मैंने आपको बताया वन टू वन उसका आप रिवीजन कीजिए। आगे बढ़िए, पॉइंट ई के नॉर्थ में जाना है हमें 9 मीटर, तो नॉर्थ में 9 मीटर जाएंगे तो थोड़ा और यहां तक जाएंगे तो यहां मिल जाएगा पॉइंट एफ, यहां मिल जाएगा पॉइंट एफ। फिर इसके बाद एफ के वेस्ट में चले जाइए 4 मीटर, तो एफ के वेस्ट में 4 मीटर ट्रेवल कर जाइए। अब देखिए ध्यान से 4 मीटर में कहां जाऊं, तो जरा लास्ट से देखना शुरू कीजिए। हम 11 गए थे, 11 मीटर गए थे, 11 में लौटे हैं 7, तो यहां से यहां तक टच होने के लिए कितने हैं 4, ये 11, ये 11, और यहां से हमें 4 मीटर ही चलना है, तो 4 मीटर चलना है तो जाहिर सी बात है मैं ए के सामने ही रहूंगा, ये 4, और ये मिल जाएगा हमें जी, ये मिल जाएगा हमें जी। ये बन गया परफेक्ट डायग्राम। ये परफेक्ट डायग्राम के बाद हमें क्वेश्चंस पढ़ते चले जाना है और उनके आंसर देते चले जाना है। आइए जरा देखते हैं, मैंने कहा एफ के अकॉर्डिंग, जरा पॉइंट एफ से देखिए कि डी किस डायरेक्शन में दिख रहा है। पॉइंट एफ, तो पॉइंट एफ यहां है, पॉइंट एफ यहां है, और पॉइंट एफ के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा साउथ, ये हो जाएगा ईस्ट, तो ये कौन सी दिशा है दोस्तों, साउथ ईस्ट। तो पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया साउथ ईस्ट। पॉइंट एफ और पॉइंट एफ से हमने देखा साउथ ईस्ट पर है। दूसरा, कौन से तीन point straight line, straight line सीधी रेखा में होंगे, तो सीधी रेखा में जरा देखिए ध्यान से, ये जी, ये ए, ये बी, ये स्ट्रेट लाइन पर होंगे, तो जी, ए और B straight line. Then last question, distance between G to A, distance between G to A, तो हमें जी से ए के बीच में ये डिस्टेंस पता करना है, ये डिस्टेंस पता करना है, ठीक है, इतना। अब ये डिस्टेंस देखने के लिए आइए जरा देखिए ध्यान से, यहां यहां से लेके यहां तक 9 मीटर और ये डिस्टेंस हो जाएगा 5, तो 9 एंड 5 ऐड कर दीजिए 14, और 14 के इक्विवेलेंट होना चाहिए ये। तो अगर ये 11 है तो 11 में कितना और ऐड कर दें कि 14 हो जाए, तो जाहिर सी बात है 3। तो ये 14 और ये 14 इक्वल, तो जी से ए तक का डिस्टेंस आ गया 3 मीटर, ये आंसर। तो ये हुए दोस्तों पॉइंट से पॉइंट को कनेक्ट करने वाले क्वेश्चंस। तो चाहे पॉइंट से पॉइंट को कनेक्ट किया जाए, चाहे बेसिक दिशाओं के आधार पर हो, डायग्राम बनाना पड़ा। तो वही मैंने कहा कि कोई भी टाइप का क्वेश्चन हो, परफेक्ट डायग्राम अगर बन गया तो direction and distance कंप्लीट।